Hello friends, welcome to Geetakinnu.com. Geetakinnu.com में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं lachha paratha, वो भी गेहूँ के आटे से, जो कि बहुत ही हेल्दी होता है और बहुत ही बढ़िया बनता है। इसमें आपको बहुत सारे लच्छे नज़र आएँगे। इतना लच्छेदार होता है कि आप इसके लच्छे गिन भी नहीं पाएंगे, इतने लच्छे होते हैं इसके अंदर। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो इसे बनाने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बेल आइकन दिखाई देगा जिसे आपको ज़रूर क्लिक करना है, ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना कर पाए। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर ये बाउल लिया है, इसके अंदर हम डालेंगे एक कप मैदा, एक कप गेहूं का आटा। यहाँ पर मैं मिक्स करके ले रही हूँ, आप चाहे तो सिर्फ मैदा या फिर सिर्फ गेहूं का आटा ले सकते हैं। वन टेबलस्पून पिसी हुई चीनी, हाफ टी स्पून नमक। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एक मीडियम सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। ये देखिए, मैंने मीडियम सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है, पर अभी ये स्मूथ नहीं है तो हम इसमें एक चम्मच घी ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहे तो रिफाइंड, डालडा कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर देसी घी का इस्तेमाल किया है। इसे डालकर हम अच्छे से इसे स्मूथ कर लेंगे, बिल्कुल चिकना कर लेंगे, अच्छे से गूंद लेंगे इसे। ये देखिए, हमारा बिल्कुल स्मूथ आटा रेडी हो गया है। अब हम हल्का सा घी लगाएंगे हाथ पे या ऑयल जो भी आप ले रहे हैं। अब इसके हम बड़े साइज़ के पेड़े तैयार करेंगे। रोटी जितनी बनाते हो उससे बड़े पेड़े होने चाहिए, तो इक्वल साइज़ के पेड़े तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने पांच पेड़े तैयार किए हैं। अब इसे हम अच्छे से रोल कर लेंगे, अच्छे से इसे बिल्कुल अच्छे से पेड़ा बना लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से हम इनके पेड़े तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये पांच पेड़े तैयार कर लिए हैं। अब मैं इन्हें दिखाती हूँ कि इस किस तरीके से बेलना है। तो मैंने यहाँ पर ये जो सरफेस है इसे अच्छे से क्लीन कर लिया है। इस पर हम थोड़ा सा घी लगा लेंगे। अब इस पे हम पेड़ा रखेंगे, पेड़े को अच्छे से घी में लगा लेंगे और इसे हमें बेलना है काफ़ी बड़े साइज़ का। टेढ़ा मेढ़ा हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, फट जाए कोई बात नहीं, कोई टेंशन नहीं है। बस इसे आपको बिल्कुल बड़े साइज़ का बेलना है और बिल्कुल पतला बेलना है, कहीं से मोटा पतला नहीं होना चाहिए। तो अच्छे से इसे बड़े साइज़ का बेल लेंगे। ये देखिए, बीच में से फट गया है पर कोई दिक्कत नहीं है। अगर बीच में से फट जाता है या टेढ़ी मेढ़ी शेप हो जाती है कोई दिक्कत नहीं है। तो इसे इस तरीके से हम बड़े साइज़ का बेल लेंगे, बस मोटा पतला नहीं होना चाहिए। तो मैंने इसे अच्छे से बेल लिया है।
अब हम इसकी चाकू से स्ट्रिप्स कट करेंगे पतली पतली। तो पहले मैं इस पर थोड़ा सा घी लगा लेती हूँ। ये देखिए, इस तरीके से हम घी लगा लेंगे या फिर ऑयल जो भी आप ले रहे हैं वो लगा सकते हैं। अब हम चाकू से इसकी पतली पतली स्ट्रिप्स कट करेंगे। जितनी पतली आप स्ट्रिप्स कट करेंगे उतने ही इसमें लेयर्स आएंगी, उतने ही लच्छे आएंगे। तो इस तरीके से ये देखिए, मैं पतला पतला इसे कट कर रही हूँ। तो जितना पतला आप इसे कट करेंगे उतने ही लच्छे आएंगे और उतना ही लच्छेदार आपका पराठा बनेगा। तो मैं यहाँ पर पिज़्ज़ा कटर का इस्तेमाल कर रही हूँ, जिससे काम बहुत ही जल्दी हो जाता है, बहुत ही इजी हो जाता है। आपके पास नहीं है तो आप चाकू का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पिज़्ज़ा कटर कर रही हूँ, जिस आ, का इस्तेमाल कर रही हूँ, जिससे बहुत ही जल्दी ये कट जाएगा। ये देखिए कितनी जल्दी जल्दी मैं काट रही हूँ, इससे बहुत ही आसान हो जाता है काम। तो यहाँ पे मैंने इसे पतली पतली स्ट्रिप्स में काट लिया है। जितने आप स्ट्रिप्स देख रहे हैं इतने ही लच्छे बनेंगे पराठे में। तो एक बार मैं फिर से घी अप्लाई कर दूंगी इस पर। अब हम चाकू की सहायता से इसे धीरे धीरे इस तरीके से रोल करना स्टार्ट करेंगे। सबको इकट्ठा करते जाएंगे धीरे धीरे करके। ये देखिए किस तरीके से कर रही हूँ मैं। तो इस तरीके से हमें इसे इकट्ठा करना है। ये देखिए इस तरीके से हम इकट्ठा करते जाएंगे इसे धीरे धीरे करके। ये देखिए ये बिल्कुल होने वाला है। तो इस तरीके से मैंने इसे इकट्ठा कर लिया है। अब इसका हम पेड़ा तैयार करेंगे। ये देखिए इसे मैंने अच्छे से इकट्ठा कर लिया है। अब इसे हम इस तरीके से आराम से उठाएंगे, बहुत ज़्यादा खींचे नहीं इसको, और बहुत ही आराम से उठाना है। ये देखिए इस तरीके से आराम से इसे उठा लेंगे और एक बार फिर से इस पर घी अप्लाई कर देंगे। इससे क्या होता है, लेयर्स आपस में चिपकती नहीं है और एक एक लेयर बिल्कुल अलग अलग हो जाती है। अब इसे हम हाथ में इस तरीके से रोल करके पेड़ा तैयार करेंगे। तो बिल्कुल हल्के हाथ से ही लपेटना है और ये जो लास्ट का एंड है इसे हम पीछे से लाकर इस तरीके से अंदर डाल देंगे और ये ऊपर आ गया। इसे बिल्कुल हल्के हाथ से दबाएंगे, ज़्यादा जोर ना डालें, नहीं तो जो लेयर्स हैं वो आपस में चिपक जाएंगे। इसी तरीके से हम बाकी के पेड़े भी तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए मैं दूसरा भी बेल रही हूँ, इसे मैं थोड़ा स्पीड में दिखा रही हूँ। फिर से सेम वही प्रोसेस अप्लाई करेंगे, सेम उसी तरीके से करेंगे। ये देखिए मैंने इसे बिल्कुल अच्छे से बड़ा सा बेल लिया है। अब इसे हम फिर से स्ट्रिप्स में कट करेंगे।
ये देखिए पतली पतली स्ट्रिप्स में कट कर रही हूँ और ये पिज़्ज़ा कटर से कितने आराम से कट जा रहा है, बहुत जल्दी जल्दी। तो अगर आपके पास नहीं है तो आपको चाकू इस्तेमाल करना पड़ेगा। पर इससे बहुत ही अच्छा लच्छेदार पराठा तैयार होता है। बहुत सारे लच्छे होते हैं, इतने लच्छे होते हैं कि आप इसे गिन भी नहीं पाएंगे कि कितने लच्छे हैं। तो इतना बढ़िया पराठा तैयार होता है। तो घी अप्लाई कर देते हैं इस पर हम, फिर से इकट्ठा कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए मैंने इसे इकट्ठा कर लिया है। तो इस तरीके से हमें इकट्ठा कर लेना है। अब इसे हम हाथ में ले लेंगे, इसका पेड़ा तैयार करेंगे। एक बार फिर से घी अप्लाई कर देंगे और इसे हाथ में इस तरीके से लेकर रोल करना है, बिल्कुल हल्के हाथ से। और जो पीछे का हिस्सा है उसे हम बीच में से ऊपर ले आएंगे और हल्के हाथ से दबा देंगे। तो इसी तरीके से हम सारे पेड़े तैयार कर लेंगे। यहाँ पे ये मैंने पांचों पेड़े तैयार कर लिए हैं। अब मैं इन्हें दिखाती हूँ आपको किस तरीके से बेलना है। तो इसे हम हाथ की सहायता से बेलेंगे, थोड़ा सा घी लगा लेते हैं। हल्के हल्के हाथ से प्रेस करते हुए हम इसे बेल बढ़ाएंगे। और यहाँ पर बेलन का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, बेलन का इस्तेमाल करेंगे तो लेयर्स आपस में चिपक जाएंगी और अलग-अलग नहीं होंगी। तो इस तरीके से बिल्कुल हल्के हाथ से दबाते हुए इसे बड़ा करेंगे और बहुत ज़्यादा पतला ना करें, ये थोड़ा सा मोटा ही रहता है। बहुत ज़्यादा पतला करेंगे तो भी लेयर्स आपस में चिपक जाएंगे। तो इस तरीके से आसानी से उठ जाता है। उठा कर हम तवे पे डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक तवा लिया है, इसे हम मैंने गरम कर लिया है। इस पर हम थोड़ा सा घी अप्लाई करेंगे और ये पराठा डाल देंगे। इसे हम मीडियम फ्लेम पे एक तरफ से गोल्डन ब्राउन होने देंगे। ये देखिए एक तरफ से सिक चुका है, तो इस पर हम थोड़ा सा घी अप्लाई कर देते हैं, पलट देते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया इस पर। इस साइड से भी घी लगा देते हैं। तो इसे हम पलट पलट कर दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। इससे ये बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएगा और कलर भी बहुत अच्छा आ जाता है इस पर। तो ये देखिए आप लेयर्स देख सकते हैं कितनी सारी लेयर्स नज़र आ रही हैं। ये बिल्कुल खुल के दिखाई देंगी अभी जब हम पर, हमारा पराठा तैयार हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि इतनी सारी लेयर्स बन जाती हैं इसमें, बहुत सारी जितनी हमने कट की थी सारी लेयर्स अलग-अलग नज़र आती हैं। तो ये देखिए हमारा पराठा अच्छे से सिक चुका है, काफ़ी क्रिस्पी हो गया है। ये देख सकते हैं आप लेयर्स नज़र आ रही हैं अंदर से। तो इसी तरीके से हम दूसरा पराठा भी सेक लेते हैं। फिर से घी अप्लाई कर देती हूँ मैं और इसे भी सेक लेते हैं। तो हमारा एक साइड से सिक गया है पराठा, घी अप्लाई कर देते हैं ऊपर से।
पलट देते हैं इसे। ये देखिए एक तरफ से सिक चुका है, इधर से भी घी लगा देते हैं। तो इसी तरीके से हम इसे भी दोनों साइड से पलट पलट कर सेक लेंगे। ये देखिए ये भी सिक चुका है और ये देखिए आप लेयर्स देख सकते हैं बिल्कुल अलग-अलग हो चुकी है। ये अभी काफ़ी गर्म है तो थोड़ी सी मुश्किल हो रही है मुझे, पर इसकी जो लेयर्स हैं वो बिल्कुल अलग हो चुकी हैं। ये देखिए आपको थोड़ा सा दिखाती हूँ मैं। तो इस तरीके से इसकी जितनी भी लेयर्स हमने डाली हैं वो बिल्कुल अलग हो जाती है और इतनी अच्छी लेयर्स बनती हैं। बहुत एक एक लेयर आपको अलग अलग नज़र आएगी। देखिए हमारे पराठे बिल्कुल रेडी हो गए हैं, बहुत ही बढ़िया पराठे बने। मैं आपको इसे खोल कर दिखाती हूँ कितनी सारी लेयर्स हैं इसके अंदर। ये देखिए कितनी सारी लेयर्स बनी है, बहुत ही अच्छे पराठे बनते हैं। लेयर्स बिल्कुल अलग अलग हो जाती हैं, नज़र आती हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही लच्छेदार पराठा बनता है, इतनी सारी लेयर्स होती हैं कि आप गिन भी नहीं पाएंगे, इतनी सारी लेयर्स होती हैं। बहुत ही बढ़िया lachha paratha तैयार होता है। ये देखिए कितनी सारी लेयर्स हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।